Bihar board inter admission 2024 या फिर Bihar board 11th admission 2024 के लिए फाइनली first merit list जारी हो चुका है। 8 जुलाई 2024 से लेकर के 14 जुलाई 2024 तक first merit list में सेलेक्ट किए जाने वाले बच्चों का एडमिशन होगा। और एडमिशन कहाँ होगा? तो जहाँ उनका नाम आएगा, उनके इंटीमेशन लेटर पर जो स्कूल का नाम छपा रहेगा वहीं उनका एडमिशन होगा। लेकिन इस बीच में कई तरह की समस्याएं बच्चों के सामने आ रही है। बहुत सारे बच्चे ऐसे जिनको पसंद का स्कूल नहीं मिला, बहुत सारे बच्चे स्ट्रीम चेंज करना चाहते हैं, आर्ट्स से साइंस, साइंस से आर्ट्स, कॉमर्स को बदलना चाहते हैं। बहुत सारे बच्चों ने इससे पहले OFSS के पोर्टल पर inter admission या फिर 11th admission के लिए ऑनलाइन ही नहीं किया, उनका क्या होगा? मार्कशीट नहीं आया है, एसएलसी नहीं मिला है। बहुत सारे बच्चे OFSS का पासवर्ड भूल चुके हैं, उनका लॉगिन नहीं हो रहा है, तो वो इंटीमेशन लेटर कैसे डाउनलोड करेंगे? ये सारी समस्याएं आ रही हैं बच्चों के सामने। इसके अलावा कितने पैसे लगेंगे स्कूलों में, कॉलेजों में एडमिशन कराने में। फिर बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं कि जिनका first merit list में नाम नहीं आया, उनका इंटीमेशन लेटर नहीं आया, तो वो क्या करेंगे? तो मैं पहले आपको बता दूं कि inter admission की जो प्रक्रिया चलती है ना, उसमें सबसे पहले आता है first merit list, उसके बाद आता है सेकंड मेरिट लिस्ट, उसके बाद आता है थर्ड मेरिट लिस्ट, और ये तीनों के डेट खत्म होने के बाद आता है spot admission. तो जिन बच्चों का first merit list में नाम नहीं आया उनको सिंपली सेकंड मेरिट लिस्ट का वेट करना होगा। अगर सेकंड में भी नाम ना आया तो फिर थर्ड का वेट करना होगा, अगर थर्ड में भी नाम नहीं आया तो फिर spot admission में तो 100% एडमिशन होगा ही होगा। अब दूसरी बात करते हैं हम उन बच्चों की जो किसी कारण से इस साल OFSS पर inter admission के लिए ऑनलाइन कर ही नहीं पाए, तो उनको इंतजार करना है spot admission के डेट का। और जब spot admission का डेट आता है ना, तो उसके साथ आता है दोबारा से ऑनलाइन करने का डेट। तो ऐसे बच्चे जो छूट गए हैं वह उस वक्त दोबारा से ऑनलाइन कर सकते हैं और उस वक्त ऑनलाइन करके जहां सीट खाली रहेगा वहां जाकर के 11th में एडमिशन करा सकते हैं। अब तीसरी बात करेंगे हम उन बच्चों की जिनको उनका पसंद का स्कूल नहीं मिला। First merit list में नाम तो आ गया, इंटीमेशन लेटर तो जारी हो गया उनका, लेकिन उनको पसंद का स्कूल नहीं मिला। या फिर कुछ बच्चे ऐसे जो कि स्ट्रीम को बदलना चाहते हैं, तो जिनको पसंद का स्कूल नहीं मिला उनके सामने दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है स्लाइड अप और दूसरा ऑप्शन है spot admission. Slide up में क्या करना होता है कि इसमें जो आपको स्कूल मिल गया पहले तो वहां जाकर एडमिशन कराना होगा, नहीं कराइएगा तो फिर आपका इसी प्रक्रिया में अभी से समझिए कि इस प्रक्रिया से आपका नाम बाहर। तो स्लाइड अप के लिए आप एलिजिबल तभी होंगे जब आप जो स्कूल मिला वहां जाकर एडमिशन कराएंगे। तो पहले तो आपको एडमिशन कराना होगा। एडमिशन जब करा लिया आपने उसके बाद OFSS के पोर्टल पर वापस जाना होगा, लॉगिन करना होगा, वहां पर आपको मिलेगा स्लाइड अप का ऑप्शन, उस पर क्लिक करके आपको और फिर से स्कूलों का विकल्प चुनना है अपने पसंद के अनुसार। और जब विकल्प चुन लीजिएगा उसके बाद फाइनल सबमिट कर दीजिएगा। तब जब सेकंड मेरिट लिस्ट आएगा ना, तो उसमें आपको फिर से दूसरा इंटीमेशन लेटर जारी किया जाएगा और दूसरा स्कूल भी आपको मिलेगा।
तो इसमें समस्या क्या है ना कि first merit list में जो स्कूल मिला आपको, जो पसंद नहीं था, वहाँ एडमिशन जब करा ही लीजिएगा तो पैसा तो एडमिशन चार्ज के रूप में लग जाएगा, 1200 लगे, 1500 लगे, जो भी लगे वो लग जाएगा। हालांकि bihar board कहता है कि पैसा अगर फर्स्ट स्कूल में लगा और बच्चा स्लाइड अप करके दूसरे स्कूल में चला जाता है तो पहले वाला स्कूल दूसरे वाले स्कूल को पैसा दे देगा, लेकिन जनरली ऐसा होता नहीं है। तो first merit list में जो स्कूल मिला वहाँ एडमिशन करा लिया आपने, स्लाइड अप भी कर दिया, तो फर्स्ट वाले स्कूल में भी पैसा लग जाएगा और जब स्लाइड अप के बाद दूसरा स्कूल मिलेगा वहां जाकर के भी एडमिशन कराना पड़ेगा, वहां फिर से पैसा लग जाएगा, यानी कि दो बार आपको पैसा लग जाएगा। इससे बेहतर विकल्प है spot admission. Spot admission के लिए क्या करना होगा कि अगर अभी आपको first merit list में आप, अगर आपका नाम आ गया तो इसको छोड़ दीजिए, ऐसे ही रहने दीजिए, जाने दीजिए, इस पर एडमिशन मत कराइए। जैसे ही आप एडमिशन छोड़िएगा आपका नाम इस एडमिशन की प्रक्रिया से हो जाएगा बाहर। अब आप बन गए फ्रेश स्टूडेंट। अब फ्रेश स्टूडेंट बन गए तो अब आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों मेरिट लिस्ट आ करके उसका एडमिशन खत्म होने का वेट करना होगा और उसके बाद इंतजार करना होगा spot admission का। spot admission का डेट आएगा, उस वक्त आपको दोबारा से फिर से ऑनलाइन करना पड़ेगा। हाँ, साढ़े तीन सौ रुपये उस वक्त फिर से पेड करने पड़ेंगे जो आपने स्टार्टिंग में किया था, वैसे ही ऑनलाइन करना पड़ेगा। लेकिन spot admission में कोई स्कूल का विकल्प या स्ट्रीम का विकल्प नहीं चुनना पड़ता है। अब जब OFSS का जब स्पॉट एडमिशन होगा उसका जब ऑनलाइन कर लेंगे, साढ़े तीन सौ पेड कर देंगे, उसके बाद स्पॉट एडमिशन का जब एक लेटर निकलेगा, लेटर निकाल करके सीट खाली कहाँ कहाँ है चेक कर लीजिए और जहाँ मन वहाँ जा करके आर्ट्स में, साइंस में, कॉमर्स में, जिसमें मन है उसमें एडमिशन करा लीजिए। उस spot admission का जो लेटर निकलता है उसमें ना तो किसी स्कूल कॉलेज का नाम होता है ना ही स्ट्रीम का नाम होता है, जहाँ मन वहाँ एडमिशन करा सकते हैं। और सेम यही चौथी बात जो हम करेंगे स्ट्रीम चेंज करने वालों की, तो स्ट्रीम जो चेंज करना चाहते हैं उनको भी सेम यही काम करना होगा। अगर अभी आपका फर्स्ट, सेकंड या थर्ड किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम आता है, इंटीमेशन आता है, तो उसको छोड़ दीजिए, उसको उस इंटीमेशन पर आप एडमिशन मत कराइए, छोड़ दीजिए। और उसके बाद spot admission में फिर से ऑनलाइन कीजिए और ऑनलाइन करके वैसे ही स्ट्रीम चुनना तो है नहीं, उसमें जो स्कूल खाली मिले, जो अच्छा लगे वहाँ जा करके आप जिस स्ट्रीम आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स जिसमें चाहे उसमें एडमिशन करा लीजिए। अब रही बात की जो मार्कशीट नहीं आया, तो मार्कशीट नहीं आने पर चूंकि अब भाई bihar board नहीं जारी किया है first merit list, तो मार्कशीट भी bihar board को ही भेजना था, लिस्ट भी जारी bihar board नहीं किया, तो मार्कशीट ना आने पर भी एडमिशन करवाने का निर्देश bihar board देगा ही देगा, क्योंकि मेरिट लिस्ट जारी करने का मतलब ही क्या हुआ कि जब एडमिशन ही उस पर ना हो पाए, तो इसलिए इसका निर्देश आना बाकी है। या तो मार्कशीट आएगा, या तो मार्कशीट मैट्रिक का आएगा, या फिर इसके बिना एडमिशन लेने का निर्देश आएगा, लेकिन एडमिशन होगा ज़रूर, किसी का एडमिशन छूटने वाला तो है नहीं।
अब अगर bihar board से बाहर के स्टूडेंट हैं तो उनको माइग्रेशन की भी ज़रूरत पड़ेगी, मार्कशीट, एसएलसी और माइग्रेशन तीनों की ज़रूरत पड़ेगी। अब यहाँ पर मैं एक रफली डॉक्यूमेंट आपको बता दूं कि डॉक्यूमेंट क्या लगता है और पैसे कितने लगते हैं। तो देखिए, डॉक्यूमेंट में सबसे पहली चीज़ तो आपको इंटीमेशन लेटर लगेगा, उसके बाद मैट्रिक का मार्कशीट जो कि अभी आया नहीं है, तो टेंथ का जो मार्कशीट इंटरनेट से निकल रहा था उसके आधार पर भी आपका एडमिशन हो सकता है। और उसके अलावा एसएलसी या टीसी लगता है। फिर माइग्रेशन उन बच्चों का लगता है जो bihar board के अलावा किसी और बोर्ड से आए हैं यहाँ पर एडमिशन कराने। और आधार, पासबुक वगैरह ये सब ऑप्शनल चीज़ें होती हैं, इतनी चीज़ें लगती हैं। पैसे की बात करें हम तो 1000 से 1500 के बीच लगता है, क्योंकि चूंकि इस बार जो है कॉलेज में एडमिशन तो होना नहीं है, जो डिग्री कॉलेज थे वहाँ तो एडमिशन होना नहीं है, केवल इंटर कॉलेज और प्लस टू स्कूल में होंगे, तो इनका फी थोड़ा कम होता है। जो प्लस टू स्कूल होते हैं सरकारी, उनमें 1000 से लेकर 1500 के आसपास फीस लगते हैं। तो इंटीमेशन लेटर डाउनलोड कैसे करना है उसके लाइव वीडियो के साथ मिलते हैं हम अगली वीडियो में। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही।